हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे फ्रेंड्स चैप्टर नंबर एट। तो चैप्टर नंबर एट हमारा IGKO में क्लास थ्री के लिए क्या है, ये है स्पोर्ट्स के बारे में, ठीक है ना। तो अभी यहाँ पे एट के बाद नाइन, टेन, इलेवन और ट्वेल्व फोर चैप्टर और बचे हैं जो मुझे इस वीक में मैं इसे कंप्लीट कर दूंगा। तो पहला है आपका, देखिए टेस्ट स्किल में आज यहाँ पे क्या पढ़ना है, indoor outdoor games, sport personalities, national international games, sports fields and equipments, fitness और ओलंपिक्स के बारे में हमें पढ़ना है। तो अपना समय ना ख़राब करते हुए हम अपने क्वेश्चंस को शुरू करते हैं और पढ़ते हैं। तो पहला है हमारा which of the following sport is played on diamond shape field, ठीक है ना। तो क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया है कि इसमें ऐसा कौन सा गेम है जिसकी जो फील्ड होती है वो डायमंड शेप की होती है, आइस हॉकी, बास्केटबॉल, बेसबॉल या सॉकर। तो ये है आपका बेसबॉल, ठीक है ना। देखिए बेसबॉल जो आपका स्पोर्ट है वो कहाँ का नेशनल स्पोर्ट है, तो यह है यूएसए का, ठीक है ना। फिर है आपका आइस हॉकी। आइस हॉकी में हम क्या खेलते हैं, आइस हॉकी कहाँ का नेशनल स्पोर्ट है, तो यह है कनाडा का। बास्केटबॉल सर्बिया का और सॉकर आपका कहाँ का है, इटली का, ठीक है ना। वैसे बहुत सारे स्पोर्ट कॉमन भी हो सकते हैं बहुत सारे कंट्रीज़ के भी। चलिए तो यहाँ पे आते हैं सेकेंड नंबर पे। सेकेंड नंबर हमारा क्वेश्चन है with which of the following sport the the term slam dunk associated. तो क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है कि इसमें ऐसा कौन सा स्पोर्ट है जिसमें स्लम डंक, स्लम डंक जो वर्ड है इसका यूज़ होता है, तो ये है आपका, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। और ये कौन सा गेम है, ये है आपका बास्केटबॉल। क्या है, बास्केटबॉल, ठीक है। चलिए अब आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। BCCI is the national governing body for cricket in India, what is the full form of BCCI. देखिए बीसीसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है, board of control for cricket in India, ठीक है ना, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसमें सही होगा। साथ ही साथ बीसीसीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो ये है आपका मुंबई में, ये भी आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद इसके जो वाइस प्रेसिडेंट है ना, वाइस प्रेसिडेंट, इनका नाम क्या है, राजेश शुक्ला। क्या नाम है, राजेश शुक्ला। फिर प्रेसिडेंट इसके कौन है, जो हमारे फॉर्मर प्लेयर थे, ठीक है ना, हैं सौरभ गांगुली, ठीक है ना, सौरभ गांगुली। सौरभ गांगुली कहाँ के, कोलकाता के हैं। फिर देखिए बीसीसीआई के सेक्रेटरी कौन है, ठीक है ना, सेक्रेटरी कौन है, यहाँ पे लिखता हूँ, सेक्रेटरी कौन है, ये हैं अमित शाह जो हैं आपके होम मिनिस्टर, उनके बेटे जय शाह, ठीक है ना, जय शाह हैं। फिर है आपके सीईओ कौन है, तो बीसीसीआई के बीसीसीआई के सीईओ हैं, इनका नाम है हेमांग अमीन। क्या नाम है, हेमांग अमीन। तो ठीक है, इतनी सारी चीज़ें मैंने आपको बता दिया। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा क्या है, Which of the following award is given to recognise outstanding achievement in the national sport. अगर देखिए नेशनल स्पोर्ट्स में आप बहुत ही अच्छा परफॉर्म करते हैं, ठीक है, आपका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहता है या कुछ आप अचीव करते हैं, तो उसके लिए आपको कौन सा अवार्ड दिया जाता है? तो ये दिया जाता है अर्जुन अवार्ड। कौन सा दिया जाता है? अर्जुन अवार्ड, ठीक है। चलिए अब अर्जुन अवार्ड को सबसे पहले कब दिया गया था? 1961 में। कब दिया गया था? सबसे पहली बार 1961 में। और इसमें जो रिवार्ड पॉइंट मिलता है ये 15 लाख रुपए मिलते हैं, ठीक है ना, 15 लाख रुपीस मिलते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे हम आते हैं ऑप्शन नंबर ए पे, ये लिखा है पद्मश्री। पद्मश्री हमारा क्या है? Fourth honours award of civilian, ठीक है ना, यानी कि चौथा अवार्ड है क्रम से ये जो दिया जाता है। सबसे प्रेस्टीजियस अवार्ड इंडिया का क्या है? वो है आपका भारत रत्न, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पे आते हैं हम, फिर है आपका अशोक। देखिए ये जो पद्मश्री है स्टार्ट हुआ था 1954 में, ठीक है ना, ये भी ध्यान रखिएगा। फिर है आपका अशोक चक्र, ये ब्रेवरी के लिए दिया जाता है, ठीक है ना, बहादुरी के लिए दिया जाता है। और ये कब शुरू हुआ था? 1952 में, ठीक है, ठीक है ना। चलिए और यहाँ पे जो स्पोर्ट के लिए सबसे प्रेस्टीजियस अवार्ड है फर्स्ट नंबर पे, उसका नाम है मेजर ध्यानचंद। क्या नाम है? मेजर ध्यानचंद, ठीक है। ये अवार्ड जो है आपका ये फर्स्ट नंबर पे है किसी भी स्पोर्ट्स पर्सन के लिए, ठीक है। परमवीर चक्र ये कब स्टार्ट किया गया था? ये स्टार्ट किया गया था 1947 में, और ये इंडिया का highest military decoration war time का अवार्ड है। कौन सा? परमवीर चक्र, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फाइव पे। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव आपका क्या है? In which of the following sports a player award with the title of grand master. तो ग्रैंड मास्टर हम किस आपका जो देखिए इस गेम में जो विनर होता है ना, वर्ल्ड चैंपियन होता है, उसमें ग्रैंड मास्टर की उपाधि भी उसे दी जाती है। तो ये कौन सा गेम है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी, इनका नाम चेस, ठीक है ना। और देखिए यहाँ पे हमारे इंडिया से ग्रैंड मास्टर पहले कौन थे? तो उनका नाम था विश्वनाथन आनंद, ठीक है ना, विश्वनाथन आनंद, ठीक है। और एक इस और एक खिलाड़ी और हैं, उनका नाम है मैग्नस कार्लसन, वो नॉर्वे के हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए तो यहाँ पे क्वेश्चन ये बनता है कि जो चेस है, चेस को कौन ऑर्गेनाइज करता है? तो वर्ल्ड चेस ऑर्गेनाइज, ठीक है। ये कौन सी संस्था करती है, कौन किसके अंडर आता है? तो ये आता है फीडे के, F I D E FIDE, ठीक है ना। फीडे का फुल फॉर्म होता है द इंटरनेशनल चेस फेडरेशन. क्या होता है? द इंटरनेशनल चेस फेडरेशन, ठीक है। चलिए अब सिक्स नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following is the most played for kabaddi in India and the world, ठीक है ना। तो कौन से फॉर्म का कबड्डी जो है वो इंडिया में और पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा खेला जाता है? तो ये है सुरंजीवी। क्या नाम है इसका? सुरंजीवी। इंडियन स्टाइल है, ये सभी इंडियन स्टाइल है। अमर, जैमिनी, हुटू हुटू, ठीक है ना। तो ये सभी जो कबड्डी के फॉर्म्स हैं ये सब इंडियन स्टाइल हैं, ठीक है। चलिए, और ये हुटू हुटू भी आपका चाइना और में भी खेला जाता है, ठीक है ना। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन है, in the given picture what is the cricket umpire signalling. देखिए जब अप-, अंपायर अपना हाथ, दोनों हाथ धीरे धीरे ऊपर की तरफ ले जाता है एक साथ, तो इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है आपका सिक्स रन्स। क्या होता है? सिक्स रन्स, ठीक है। चलिए एट नंबर क्वेश्चन है, which track and field event is played by equipment shown in given picture. तो देखिए ये, ये कौन से गेम के लिए ये चीज़ यूज़ की जाती है? तो ये है आपका जेवलिन थ्रो, ठीक है ना। और जेवलिन थ्रो से इंडिया के एक प्लेयर हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, तो इनका नाम है नीरज चोपड़ा। क्या नाम है इनका? नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा कहाँ के हैं? ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये हैं हरियाणा के। हरियाणा के कहाँ के? पानीपत के, ठीक है ना, पानीपत डिस्ट्रिक्ट है वहाँ के हैं। तो ये सब चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। बहुत ही उभरते इमर्जिंग प्लेयर हैं नी-, नीरज चोपड़ा, जो भारत का नाम आगे बहुत ही रोशन करेंगे, ठीक है। चलिए अब देखिए जेवलिन थ्रो का ये जो भाला होता है इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, ठीक है ना। इसे भाला कहते हैं। Two point five metre, two point five metre क्या होती है? लॉन्ग होती है, ठीक है। ये सब भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। और देखिए दुनिया के सबसे नंबर वन प्लेयर कौन है जेवलिन थ्रो के? तो इनका नाम है जैन जेलेंजी। क्या नाम है? जैन जेलेंजी, ठीक है ना। ये चेक रिपब्लिक कंट्री के हैं, ठीक है। और ये तीन बार क्या है? वर्ल्ड चैंपियन। क्या है? वर्ल्ड चैंपियन, ठीक है। चलिए अब आगे आते हैं नाइन नंबर में। नाइन नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है? Which of the following not a type aerobic exercise. देखिए एरोबिक एक्सरसाइज का मतलब ये होता है कि ऑक्सीजन से रिलेटेड है कि कितनी ऑक्सीजन आपके बॉडी के अंदर जा रही है और आप कितने ऑक्सीजन का यूटिलाइज कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें से कौन सा, देखिए स्विमिंग, रनिंग, साइकिलिंग, ये सब आपकी जो वार्म अप वाली एक्सरसाइज होती है ना, ये एरोबिक एक्सरसाइज में आती है। लेकिन लिफ्टिंग वेट ये आपका हार्ड आपका होता है, ठीक है, हार्ड एक्सरसाइज होती है, तो ये एरोबिक में ये नहीं आती, ठीक है। तो यहाँ पे स्विमिंग, रनिंग और साइकिलिंग, ठीक है ना, मतलब जिम करने से पहले जब आप वार्म अप के लिए जो चीज़ें करते हैं वो सभी किस में आती हैं? एरोबिक एक्सरसाइज में आती हैं, ठीक है ना। और एरोबिक एक्सरसाइज को हम और क्या बोलते हैं? The cardiovascular exercise. क्या बोलते हैं? कार्डियोवैस्कुलर एक्सरसाइज। देखिए कार्डियो शब्द का मर बताता हूँ। देखिए कार्डियो शब्द जो है वो हमारे हार्ट से रिलेटेड है, यानी कि हार्ट का जब पंप, ठीक है ना, हार्ट बीट जब आपकी बढ़ने लगती है जो एक्सरसाइज करने से, वो किस में आता है? एरोबिक एक्सरसाइज में, ठीक है। चलिए अब आते हैं आगे अपने क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर टेन पे। आई होप आप ये वीडियो एंजॉय कर रहे होंगे। टेन नंबर क्वेश्चन है, who was the Australian batsman who still hold the record of 99.94 runs for the highest individual test batting average in test matches. तो इनका क्या नाम है? ये ऑस्ट्रेलिया के थे, तो इनका नाम है दोस्तों सर डोनाल्ड ब्रैडमैन, ठीक है ना, ये ऑस्ट्रेलिया के हैं और इनका जो निकनेम था, क्या था निकनेम, इनका निकनेम, इनको प्यार से लोग क्या कहते थे? डॉन कहते थे। क्या कहते थे? डॉन कहते थे, ठीक है ना। स्टीव स्टीव वैग भी आपके कहाँ के हैं? ऑस्ट्रेलिया के। डेविड वून भी ऑस्ट्रेलिया के हैं। एडम गिलक्रिस्ट भी आपके कहाँ के प्लेयर हैं? आपके ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A. Eleven number question है, the Manipuri boxer six time world army amateur boxing champion and the only woman boxer to have won medal in each one of the seven world championship, who is she, ठीक है ना। सेवन बार वर्ल्ड चैंपियन, ठीक है, कौन बना है? ये इनका नाम है मैरी कॉम। क्या नाम है इनका? Mary Kom. अब देखिए, ये पहली इंडियन वुमेन है जो, ठीक है ना, ओलंपिक 2000, देखिए देखिए इनके बारे में पहले जानते हैं, ठीक है ना। ये कहाँ की हैं? तो ये हैं कांगेथी की। कहाँ की हैं? कांगेथी एक जगह है, कहाँ पे है? मणिपुर में। मणिपुर में ये किस डिस्ट्रिक्ट से आती हैं? चूरा चंद्रपुर। कहाँ से आती हैं? चूरा चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट से, मणिपुर में। और इनके गांव का नाम है कांगेथी। क्या नाम है? कांगेथी नाम है। फिर चलिए, तो इसका आंसर ये हो गया। साथ ही साथ बी में है आपका कुंजा रानी देवी। तो कुंजा रानी देवी कौन है? ये वेट लिफ्टर है। क्या है? इंडियन वेट लिफ्टर हैं। और ये भी कहाँ की हैं? इम्फाल की। और इम्फाल आपका कहाँ है? मणिपुर की कैपिटल है, तो ये भी मणिपुर से हैं। फिर है अंजू बॉबी जॉर्ज, ये एथलीट हैं और ये कहाँ से हैं? केरला से हैं। फिर हैं आपके कर्णम मार मल्लेश्वरी। कर्णम मल्लेश्वरी ऐसी महिला हैं जो सबसे पहले ओलंपिक्स में क्या की थी? मेडल जीत के लाई थी, ठीक है ना। First Indian woman to win gold medal in Olympics 2000, यानी कि जो ओलंपिक 2000 में हुआ था उसमें इन्होंने क्या जीता था? आपका मेडल जीता था। और ये किस किस स्टेट से है? ये आंध्र प्रदेश से हैं। कहाँ से हैं? आंध्र प्रदेश से। और ये कौन सा गेम खेलती हैं? वेट लिफ्टिंग, ठीक है ना, वही वेट उठाने का काम करती हैं, वेट लिफ्टर हैं ये, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, इतनी चीज़ें काफ़ी होंगी इस क्वेश्चन में। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, who among these bowlers is the highest wicket taker in one day international cricket, यानी कि एक दिन में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले कौन से बॉलर हैं? तो इनका नाम है मुथैया मुरलीधरन और ये हैं श्रीलंका के, श्रीलंका के प्लेयर हैं ये। और श्रीलंका की कैपिटल क्या है ये भी जान लीजिए। श्रीलंका की दो कैपिटल हैं, एक है कोलंबो और एक है श्री जयवर्धने कोट्टेपुरे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। वसीम अकरम आपके पाकिस्तान के हैं। साथ ही साथ यहाँ पे शेन वॉर्न ये आपके ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं और इन्हें आप जानते हैं कपिल देव, ठीक है ना, कपिल देव ये इंडिया के प्लेयर हैं 1983 में, ठीक है ना, वर्ल्ड कप में क्या थे, कैप्टन थे, ठीक है। चलिए, और हमने सबसे पहले इन्हीं की कप्तानी में ही क्या जीता था, वर्ल्ड कप जीता था, ठीक है ना, क्रिकेट का। सबसे ज़्यादा वर्ल्ड कप किसने जीता है क्रिकेट में, तो वह है आपका ऑस्ट्रेलिया कंट्री, ठीक है, ध्यान रखिएगा। थर्टी नंबर पुलेला गोपीचंद है represent India three Thomas Cup tournaments, which one of the following sport he associated. देखिए पुलेला गोपीचंद जो है ये बैडमिंटन के बहुत बड़े खिलाड़ी हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था कि आप ये किस खिलाड़ी से एसोसिएट करते हैं, तो ये इनका जो खेल है वो है बैडमिंटन। क्या है, बैडमिंटन है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए फोर्टी नंबर क्वेश्चन आपके सामने क्या है, which one of the following the main reason for doing warm up exercise before physical activity. मैंने आपको बताया था कि जब हम वार्म अप करने से पहले, ठीक है, वार्म अप हम क्यों करते हैं, वार्म अप हम इसलिए करते हैं to decrease the risk of injury, ठीक है, इंजरी हमें ना हो इस वजह से हम वार्म अप करते हैं ताकि जो हमारी बॉडी है एक बार मोशन में आ जाए, ठीक है, और अगर अकड़ी हुई है तो थोड़ा सा रिलैक्स हो जाए, ठीक है, जिससे हम जब कोई हैवी काम करेंगे तो उससे हमारे बॉडी में क्या हो, इंजरी ना हो। चलिए, तो ये हो गया फोर्टीन नंबर का आंसर। अब आते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पे। तो अभी एनारोबिक वाला एक्सरसाइज आपने पढ़ा था ना, वही वार्म अप वाला है आपका, ठीक है, ध्यान रखिएगा। The most serious risk of the high fat diet heart disease, which of the following food items are high fat content. देखिए सबसे ज़्यादा फैट कंटेंट किसमें होता है, तो ये है आपका पिज्ज़ा, और पिज्ज़ा आपका किस कंट्री का डिश है, तो ये है इटालियन, ठीक है ना, इटालियन है। पास्ता भी जो आप खाते हैं वो भी इटालियन डिश है, यानी इटली जो कंट्री है वहाँ का ये डिश है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमारा क्या है, identify the yogasana shown in the picture. ये जो लेडी हैं ये कौन सा आपका आ, कौन सा मतलब ये कर रही हैं, तो ये है आपका गोमुख आसना। क्या है, गोमुख आसना इस आसन का नाम है, ठीक है। अब देखिए जो यहाँ पे धनुआसना है, ठीक है ना, धनुरासना, धनु के जैसा, तो ये जो ह्यूमन की बैक होती है यानी कि जो पीठ होती है उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए इसे किया जाता है। और गोमुखासना को हम क्या कहते हैं, काउ फेस पोज। क्या कहते हैं, देखो गो का मतलब, गौ का मतलब क्या होता है, गाय, तो cow face, cow face pose, ठीक है ना, इसे काउ पोज फेस के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। फिर है आपका भुजंगासना, तो भुजंगासना हमको हम और क्या कहते हैं, कोबरा पोज, ठीक है ना। कोबरा एक सांप होता है जो बहुत ही जहरीला होता है, तो कोबरा पोज हम इसे कहते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए जो हम ये गोमुखासना कर रहे हैं इसका इसका फ़ायदा क्या क्या है ये जान लीजिए, ठीक है ना। तो improve overall body posture, almost all body joints और operation which increase blood flow. देखिए होता क्या है इसमें कि ये अपने आपके बॉडी पॉस्चर्स को इम्प्रूव करने में बहुत ही हेल्प करता है, साथ ही साथ ये आपके जो बॉडी के जॉइंट्स है उसमें जो ब्लड फ्लो होता है उसको क्या करता है, इंक्रीज करता है। कौन, गोमुख आसना, ठीक है। तो आप भी करिएगा।
चलिए अब आते हैं सेवनटीन नंबर पे। Olympic Games were held in ancient Greece in the honour of which Greek god, ठीक है ना। तो किस ग्रीक गॉड के लिए ये, अ, जो ओलंपिक गेम है ये किया जाता है, तो इनका नाम है ज्यूस, ठीक है ना। तो ज्यूस को हम क्या कहते हैं, god of sky in Greek, ठीक है। तो ग्रीक भाषा में ज्यूस का मतलब क्या होता है, god of sky, god of sky, ठीक है। ध्यान दीजिएगा इन सब बातों को, क्योंकि ये सब चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी पेपर में, ठीक है ना। अब देखिए मैथोलॉजी के हिसाब से क्या है कि ये जो ज्यूस है इनका क्या काम था, या ये किस टाइप के गॉड थे, तो ये रूलर थे, ठीक है ना, रूल करते थे, प्रोटेक्टर थे, यानी कि समस्याओं से बचाते थे, ठीक है ना। फिर है and father of all gods, यानी कि जितने भी देवता होते हैं उन सभी के गॉड कौन थे, ज्यूस थे, ठीक है। तो ओलंपिक गेम्स आपको समझ में आ गया, जो क्वेश्चन है यहाँ पे आपसे पूछा गया है, ठीक है। चलिए अब जुपिटर आपका प्लेनेट है, हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा प्लेनेट है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। ये थोड़ा सा येलो कलर का है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे सल्फर बहुत ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है ना, एस ओ टू गैस बहुत ज़्यादा पाई जाती है, इस वजह से ये येलो कलर का है। चलिए सेवनटीन नंबर क्वेश्चन हो गया, एटीन पे आते हैं। देखिए दोस्तों एटीन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, in which of the following Olympic sports is wearing not the beard. Beard का मतलब क्या होता है, दाढ़ी होती है, ठीक है ना। वैसे दाढ़ी तो मेरी भी बहुत बड़ी है, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा गया कि ऐसी कौन सा इसमें खेल है जिसमें बियर्ड अलाउ नहीं है, ठीक है ना। तो ये है आपका बॉक्सिंग। क्या है, बॉक्सिंग है। बॉक्सिंग में आप बियर्ड नहीं रख सकते, दाढ़ी नहीं रख सकते, ठीक है ना। चलिए तो अच्छा ये बताइए कि ये जो गेम है इसको बैन कौन करता है कि आप दाढ़ी नहीं रख सकते, तो ये है आईओसी। आईओसी को हम क्या कहते हैं, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जो है ये क्या की है, ये इन्होंने बैन कर रखा है कि आप दाढ़ी नहीं रख सकते, ठीक है ना। तो जो बॉक्सर हैं ये दोनों लोग, ये लोग दाढ़ी नहीं रख सकते, ये बियर्ड नहीं रख सकते। चलिए नाइनटीन पे आते हैं। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है, what was the motto of two two thousand twenty summer Olympics. तो समर ओलंपिक्स जो है ये इसका मोटो क्या था, इसका ध्येय वाक्य क्या था, तो ये था यूनाइटेड बाय इमोशन। क्या था, united by emotion. Who started the modern Olympic Games in eighteen ninety six. तो एटीन नाइन्टी सिक्स में जो मॉडर्न ओलंपिक है उसे किसने शुरू किया था, ठीक है ना। सबसे पहले एथेंस में हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे कौन है, कि, किन्होंने किया था, तो इनका नाम है बैरोन, बैरोन पियरी डी कोबर्टिन, ठीक है ना। तो ये जो आईओसी है, आईओसी के ये कौन थे, फाउंडर थे, ठीक है ना। क्या थे, फाउंडर थे, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के फाउंडर थे, ठीक है। और ये सेकंड प्रेसिडेंट भी बने थे किसके, आईओसी के, ठीक है, बहुत ध्यान रखिएगा। और ये कौन थे, फ्रेंच हिस्टोरियन थे, ठीक है ना, फ्रांस के रहने वाले थे। और ये क्या थे, फ्रेंच हिस्टोरियन थे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अब आते हैं ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन पे। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है कि यहाँ पे देखिए कुछ प्लेयर दे रखे हैं, वो कौन सा गेम खेलते हैं ये हमें यहाँ पे बताना है। तो देखिए दीपा कर्माकर आपका क्या खेलती हैं, जिम्नास्ट हैं ये, ठीक है। दुती चंद ये स्प्रिंट है, मतलब कि ये बहुत छोटे जो दौड़ होती है, रनिंग होती है, उसको करती हैं ये, ठीक है। तो स्प्रिंट बोलते हैं उन्हें जो छोटी दूरी की करते हैं। तो यह है दुती चंद यानी कि फर्स्ट नंबर पे। फिर है बाईचुंग भूटिया आपके फुटबॉल खेलते हैं, ये सिक्किम के हैं, ठीक है ना। फिर है आपका लिएंडर पेस, लिएंडर पेस आपका क्या खेलते हैं, टेनिस खेलते हैं। तो टू वन फोर थ्री, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, select the option correctly fill in the given blanks in Tokyo Olympic. देखिए टोक्यो कहाँ पे है, जापान की कैपिटल है, जो जापान कंट्री है वहाँ की कैपिटल है कौन, टोक्यो। और टोक्यो किस आइलैंड पे है, होन्शू आइलैंड पे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। देखिए जो भी चीज़ मुझे आएगी ना वो मैं आपको बताते चलूँगा, क्योंकि कब कौन सी चीज़ आपसे पूछ ली जाए इसका कोई भरोसा नहीं है। ये ज़रूरी नहीं कि जो क्वेश्चन मैं पढ़ा रहा हूँ यही आपको पेपर में आए, आप कितना जानते हैं ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कुछ भी पेपर में आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है ना। सूरज, चाँद और सितारों के नीचे जो भी चीज़ें हैं वो सभी क्या हैं, जीके हैं। तो आपको हर चीज़ पे ध्यान देना पड़ेगा। ये नहीं कि मैं जो क्वेश्चन कर रहा हूँ ये क्वेश्चन पेपर में आएगा, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है ना, ठीक है ना। आप बहुत यूट्यूब पे पढ़ेंगे कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ वही आता है, नहीं, मैं जो पढ़ाता हूँ वो नहीं आता है, ठीक है। क्या आता है कोई नहीं जानता, हो सकता है ये आ भी जाए, हो सकता है ये ना भी आए, ठीक है। लेकिन जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ वहाँ से भी बहुत सारे क्वेश्चन आपके पेपर में आ जाते हैं, ठीक है। क्योंकि आपने देखा होगा कि जो मैं एक्सप्लेनेशन बताता हूँ उस पर आगे कहीं ना कहीं आपको क्वेश्चन उसके जैसा ज़रूर मिलता है। तो आप ध्यान से हर चीज़ को सुनिए और ध्यान से पढ़िए। चलिए शुरू करते हैं। देखिए टोक्यो के बारे में मैंने बता दिया आपको। टोक्यो ओलंपिक्स में क्या है कि इंडिया ने टोटल कितने मेडल जीते थे, ठीक है ना। देखिए लिखा है टोटल, तो टोटल इन्होंने जीता था सेवन मेडल, ठीक है। इन्होंने गोल्ड मेडल कितना जीता था, वन, ठीक है। और सिल्वर मेडल कितना जीता था, टू, और ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता था कितना, फोर। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, seven one two four. तो ये आप ध्यान रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है। वैसे ही पूछा जाता है कि इंडिया ने कितना टोटल मेडल जीता या फिर गोल्ड पूछा, बाकी नहीं पूछा जाता। चलिए तो आप ये दोनों याद रख लेंगे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू हो गया है, अचीवर सेक्शन हम पढ़ रहे हैं दोस्तों। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री क्या है हमारा, आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, सिलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट. देखिए क्वेश्चन भी आप ध्यान से पढ़िए, पढ़िए, पढ़ा करिए कि इनकरेक्ट लिखा है कि करेक्ट लिखा है। कई बार हम इन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं देते और करेक्ट वाले पे टिक लगा के चले आते हैं और हमारा आंसर क्या हो जाता है, गलत हो जाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन ये है, इनकरेक्ट का मतलब कौन सा गलत है। Australia has won the cricket world cup for the maximum number of time. अभी मैंने आपको जस्ट बताया था कि सबसे ज़्यादा वर्ल्ड कप क्रिकेट में जीतने वाला कंट्री कौन है, ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन आ भी गया, ठीक है ना। तो एक्सप्लेनेशन जो बताई जाती है उस पर भी आप ध्यान दीजिए, ठीक है। Brazil has won the football world cup maximum number of time. तो ब्राज़ील जो, जो फुटबॉल का वर्ल्ड कप होता है ना, जो फीफा ऑर्गेनाइज कराती है, ठीक है। तो ये सबसे ज़्यादा किसने जीता है? ब्राज़ील ने, ये भी सही बात है। फिर है C number, England has hosted Commonwealth Game for the maximum number of time. नहीं नहीं नहीं, ये गलत है। सबसे ज़्यादा बार कॉमनवेल्थ गेम कौन है, किसने हेल्ड किया है, किसने करवाया है? तो ये है ऑस्ट्रेलिया। कौन है? ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है। चलिए डी नंबर है, United State had the hosted Olympic Games for the maximum number of time, तो बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा था कि इनकरेक्ट क्या है, तो ये है ऑप्शन नंबर सी। क्या है? Option number C. फिर आते हैं ट्वेंटी फोर नंबर पे, a few terms related to sport are listed in given below. तो क्वेश्चन ये आपसे पूछ रहा है कि कितने स्पोर्ट हैं जो यहाँ पे किए जा रहे हैं, ठीक है ना, जो आपके किस गेम से रिलेटेड हैं, गोल्फ से, ठीक है। तो गोल्फ से कौन कौन से आपके वर्ड रिलेटेड हैं, तो ये है बिर्डी, बोगी और ईगल, ठीक है ना। बंट जो है आपका ये किस खेल से रिलेटेड है, किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, तो यह है बेसबॉल, बेसबॉल, ठीक है ना, बेसबॉल। फिर है आपका टैकल, तो टैकल आपका किस गेम में खेला जाता है, तो ये आपका खेला जाता है फुटबॉल में, फुटबॉल में, ठीक है। देखिए देखिए मैं जो ये वीडियो बना रहा हूँ ना, ये फ़ोन पे बना रहा हूँ, तो यहाँ पे लिखने में बड़ी प्रॉब्लम होती है क्योंकि स्क्रीन छोटी रहती है, ठीक है ना। जब मैं कभी टैब वैब ले लूँगा, ठीक है ना, अभी तो इतनी मुझे कमाई हो नहीं रही है यूट्यूब से, लेकिन जब होने लगेगी तो मैं टैब ले लूँगा, फिर उसमें मैं और अच्छे से लिखूँगा, ठीक है। चलिए, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर का ए नंबर। तो यहाँ पे कितने ऐसे वर्ड्स जो गोल्फ से रिलेटेड हैं, तो ये है थ्री, ठीक है। चलिए इतने हो गए। अब हम आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव ये है कि who among the following wrestler carried the Indian flag at the opening ceremony of two thousand twelve London Olympics. तो लंदन ओलंपिक्स में जो फ्लैग बियरर था, यानी कि फ्लैग्स लेके कौन चलता है सेरेमनी में, स्टार्ट करता है गेम, तो इनका नाम था सुशील कुमार। क्या नाम था? सुशील कुमार। ये भी हरियाणा से हैं और ये क्या है, रेसलर हैं, ठीक है ना, पहलवानी करते हैं ये, इंडियन रेसलर, ठीक है ना। तो दोस्त यहाँ पे ये वीडियो ख़त्म होता है और हम आगे पढ़ेंगे चैप्टर नंबर नाइन मैथ्स फन। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, और साथ ही में अगर आपके कोई फ्रेंड्स भी तैयारी कर रहे हैं Olympiad की, तो आप उनको भी ये वीडियो ज़रूर भेजिए, ठीक है। एंड फाइनली वीडियो देखने thanks for watching Sudhir tutorials.